Good morning students, कैसे हो आप सब? तो आज हम English का एक चैप्टर सीखेंगे, ठीक है? तो क्या नाम है इसका? Rip Van Winkle. क्या नाम है इसका? Rip Van Winkle. This story is about Rip Van Winkle, a good nature but lazy man who goes away into the hill and fall asleep. When he awakened 20 years later, Rip that quite a few, uh, quite a few things have changed. तो क्या है बताया गया इसमें? ये एक story है किसकी? Rip Van Winkle, ठीक है। वो कैसा इंसान है? वो उसका नेचर बहुत अच्छा है, लेकिन क्या खराबी है उसमें कि वो बहुत ज़्यादा लेज़ी है, मतलब आलसी है। तो एक बार क्या हुआ, एक बार वो हिल्स में गया था और वहाँ पे वो सो गया और उसकी नींद खुली ट्वेंटी ईयर्स बाद, ठीक है। जब वो ट्वेंटी ईयर्स बाद उठा, उसने देखा अपने आसपास तो बहुत सारी चीज़ें उसको अलग दिखाई गई। ये पूरी story Rip Van Winkle के ऊपर है, ठीक है। तो शुरू करते हैं। Many years ago at the foothills of the Catskill Catskill Mountains was a little village. तो कुछ साल पहले की बात है, तो वहाँ पे एक माउंटेन था। माउंटेन का क्या नाम था? कैटस्किल। और वहाँ उसके बीच में एक छोटा सा विलेज था। In the village live a simple good nature fellow named Rip Van Winkle. और उस विलेज में एक सिंपल सा एक अच्छा नेचर वाला एक इंसान रहता था, उसका नाम था Rip Van Winkle. He was a kind neighbour ready to help anyone. अब वो कैसा था? बहुत अच्छा इंसान था, वो हमेशा दूसरों की हेल्प करने के लिए रेडी रहता था। Everyone in the village like him. The children of the village shouted with joy whenever they saw him because he played with them, he taught them to fly kite and shoot marbles and told them long stories.
तो विलेज के जो गाँव के जो रहने वाले लोग थे सब उसको बहुत पसंद करते थे और जो बच्चे थे वो जब भी उसको देखते तो वो चिल्लाने लग जाते खुशी के मारे। क्यों चिल्लाते? क्योंकि जब भी उसको देखते तो वो उसके उनके साथ खेलने आता, उन, उनको पतंग उड़ाना सिखाता उन्हें और उनके साथ मार्बल्स मतलब पत्थर के साथ उनके साथ खेलता और उनको एक लंबी लंबी story भी उनको सुनाता। The only problem with Rip was that he was very lazy. वो हमने अभी पढ़ा कि वो कैसा इंसान था, वो अच्छा इंसान था, वो सबकी हेल्प करता था वो, है ना, बच्चे उसको बहुत पसंद करते थे उसको। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है रिप के साथ कि वो बहुत ज़्यादा लेज़ी है। He did not work on his own farm and just idle away his time. अब क्या है, जो उसका एक अपना फार्म था उसमें वो कोई काम नहीं करता था, वो खाली ही बैठा रहता वो। His fences were falling to pieces. अब क्या है, फार्म में कोई काम करता नहीं, जिसके वजह से क्या हुआ, जिसके फेंसेस जो बाउंड्री बनी हुई है वो सब उसके टुकड़े होने लग गए। His cow was going astray. तो जो उसकी काउ थी तो वो काउ भी वहाँ से इधर उधर भागने लग गई। Weeds grew on his farm. अब जब वीड्स जो के वीड्स क्या होते हैं, जैसे घास होती है ना, उनको बिना सीड डाले भी वो उग जाती है, ठीक है, उनको बोलते हैं वीड्स। मतलब ऐसे प्लांट जो बिना बीज डाले भी उग जाते हैं, जैसे कि ग्रास, तो वो सब उसके फार्म में उगने लग गई। Rip's constant companion was his dog named Wolf. Rip के साथ एक उसका कंपेनियन था, मतलब उसका एक साथी था, कौन था वो? डॉग, जिसका क्या नाम था? Wolf. To avoid work he would walk away into the farm with his dog. अब क्या है, उस काम को, अपने काम को अवॉइड करने के लिए तो क्या करता वो, पूरे जंगल में अपने डॉग के साथ घूमने चला जाता। ठीक है, इतना समझ में आया? तो जो भी इतना ज़्यादा लेजी था, अपने काम से बचने के लिए अपने डॉग के, अपने डॉग वोल्फ के साथ घूमने चला जाता फॉरेस्ट में। One day Rip just walk on and on and reach the highest part of the mountains. एक बार क्या हुआ, जो रिप था वो चलता ही गया, चलता ही गया, वो माउंटेन जो है पार सबसे माउंटेन के सबसे ऊपर हिस्से पर पहुँच गया। It was late in the afternoon when he reach there. अब क्या हुआ, जब वो उस माउंटेन पे पहुँचा तो उस टाइम पे आफ्टरनून हो रहा था। Tired after his long climb He lay down and began daydreaming. तो क्या हुआ वहाँ पे जाने के बाद? वो ऊपर चढ़ा और वहीं पर ही डे ड्रीमिंग कर, करने लग गया, मतलब सपने देखने लग गया कि अपनी अपनी इमेजिनेशन में वो खो गया। It was soon evening and he realized it would be night by the time he reached his village. तो जल्दी ही इवनिंग हो गई तो उसको ये एहसास हुआ कि नाइट होने वाली है जल्दी, तो अब मैं जो अपना विलेज है अब मैं वहाँ पे नहीं पहुँच पाऊँगा। तो सामने पिक्चर दिखाई दे रही है, ये जो हाथ में ये ब्लू कलर का कोट पहना हुआ है, टोपी पहनी हुई है, ये कौन है? Rip Van Winkle. और साथ में जो बच्चे हैं, बच्चे उनके साथ खेल रहे हैं। वो यहाँ नीचे क्या है, एक डॉग दिखाई दे रहा है, उस डॉग का क्या नाम है? वोल्फ। और वोल्फ क्या है, उसके साथ हमेशा रहता था। ठीक है, इतना समझ में आया? तो आगे बढ़ते हैं हम। Suddenly he heard a voice calling out, Rip Van Winkle, Rip Van Winkle. He looked around and saw a short old man with thick hair and a grizzled beard walking towards him with the barrel. तो एक बार तो एकदम से क्या हुआ, अचानक उसको एक आवाज़ सुनाई गई जिसमें क्या वो उसका नाम लिया जा रहा था कि Rip Van Winkle, Rip Van Winkle. तो जैसे जैसे उसका कोई नाम बोलने लगा तो वो आसपास देखने लग गया। तो उसको क्या दिखाया गया, एक छोटा सा एक ओल्ड मैन दिखाया गया जिसके बहुत मोटे मोटे बाल थे और जो उसकी गाड़ी की ग्रिजल थी, ग्रिजल मतलब कि सफ़ेद कलर की थी वो। और वो उसके पास एक बैरल था और उस बैरल के साथ वो वॉक कर रहा था। अब बैरल क्या होता है, सामने पिक्चर देख रहे हो, ये कौन खड़ा है, ये ये है रिप वैन। अब ये क्या है, उसके साथ उसका डॉग है और जो एक एक ओल्ड मैन है सामने जिन्होंने पिंक कलर की वो कोट जैसा पहना हुआ है, गाड़ी येलो येलो सी है, है ना, उसके हाथ में एक बॉक्स टाइप का है, उसको बोलते हैं बैरल। ठीक है, उस जो ये बॉक्स दिखाई दे रहा है सामने आपको, इसको बोलते हैं बैरल। अब जो ये ओल्ड, ये जो सामने आपको ये आगे दिखाई दे रहा है, ये कैसा है, ये शॉर्ट मतलब छोटा है, लंबी गाड़ी है इसकी, ठीक है, और बाल इसके मोटे मोटे से हैं।
ठीक है। He made sign to help him carry the barrel. अब क्या हुआ, उन्होंने, जो वो छोटा सा आदमी था एक साइन करने लग गया, मैं कहा एक संदेश, एक संकेत देने लग गया कि उस जो बैरल है, जो ये बॉक्स है सामने, इसको उठाने में उसकी हेल्प करो। Rip hurried to help the stranger who caught his hand tightly. अब जब हमने शुरू में पढ़ा था जो रिप था वो कैसा इंसान था, वो सबकी हेल्प करता है वो, तो रिप ने यहाँ भी ऐसे किया, जो स्ट्रेंजर का ये जो अननोन पर्सन था इसकी हेल्प करने लग गया। Together they reach a place where there were some more old looking man playing nine pins. अब क्या हुआ, तो वो उस, उसकी हेल्प करते हुए एक ऐसी जगह पे पहुँच गया जहाँ पर उसने देखा कि बहुत सारे लोग बिल्कुल वैसे ही दिखने वाले एक साथ हैं और क्या खेल रहे हैं, नाइन पिन्स। ठीक है, नाइन पिन्स कौन सा गेम होता है, अभी सामने देखो स्क्रीन पे आगे पिक्चर दिखाई दे रही है, एक, एक बॉल दिखाई दे रही है और यहाँ पे एक ब्लॉक्स टाइप के दिखाई दे रहे हैं, एक डंडे टाइप के, है ना। तो ये गेम कैसे होता है, सामने नाइन ब्लॉक्स करके लगा देते हैं और बॉ-, और बॉल से हमें इसको गिराना होता है सभी को एक, एक बारी में ही। ठीक है, इस, इस गेम को हम बोलते हैं nine pins. They were all, they were all dressed the same way and all of them had beard of various shapes and colors. Even though they were playing a game, their faces were serious and there was silence. अब क्या हुआ, तो जब उसने देखा इतने सारे लोगों को एक यहाँ पे, तो उसने देखा कि सबकी कुछ दाढ़ी है वो अलग-अलग कलर की है, सबने एक जैसे ड्रेस पहनी हुई है और एक तरह की ड्रेस पहनी हुई है, सबकी दाढ़ी का शेप अलग-अलग है और कलर भी अलग-अलग है। Even though they were playing a game, their faces were serious and there was silence. अब क्या वो सब आपस में नाइन पिन खेल रखे, उनका फेस कैसा हो रहा था, सीरियस, और क्या हर जगह साइलेंस था, मतलब किसी की भी आवाज़ नहीं आ रही थी, सब बस गेम पर फोकस कर रखे। The old sound was the noise of the ball which echoes in the mountains like thunder. अब क्या हुआ, वहाँ पे पूरा का पूरा साइलेंस था और बस एक आवाज़ आ रही थी, वो, वो आवाज़ थी उस बॉल की।
ठीक है, इस जब भी मैंने आपको गेम बताया, सामने नाइन नाइन ब्लॉक्स लगी होती है, डंडे या फिर कुछ लगे होते हैं, उसको हमें बॉल से गिराना होता है। तो वहाँ पे हर जगह साइलेंस था और बस उस बॉल की आवाज़ आ रही थी और वही आवाज़ पूरे माउंटेन्स में एकोस हो रही थी, मतलब गूंज रही थी। और वो आवाज़ ऐसे गूंज रही थी जैसे कोई बिजली कड़क रही हो। As R as Rip and his companion reached them, they stopped playing and stare at Rip with a fixed gaze. अब क्या हुआ, जब जो रिप है और उसका कैंपेनियन, कैंपेनियन मतलब उसका साथी कौन है, डॉग, जब वो दोनों वहाँ पे पहुँचे तो वो सब लोग उन उनको देखने के बाद वो खेलना बंद कर दिया उन्होंने। तो सब रिप की तरफ देखने लग गए। Rip was really frightened. His companion emptied the content of the barrel into glasses and made, made Rip drink it. तो क्या हुआ, जब वो सब वो जो इन इतने सारे लोगों को देखकर जो रिप था वो डर गया। तो उसको डरता देख जो उसका कंपेनियन था, जो उसका डॉग था, उसने क्या करा, जो बैरल था, बैरल क्या था वो बॉक्स, और बॉक्स के बॉक्स के अंदर कुछ लिक्विड या कुछ पीने की चीज़ की, उसको उसने ग्लास में खाली करा और रिप को बोला उसको पीने के लिए इशारे करते हुए। Rip obeyed as he was trembling with fear. तो जो उसने ग्लास में जब उसको डाला तो रिप ने उसकी तरफ देखा, वो डर रहा था, उसने उसको पी लिया। Since he, he was thirsty, thirsty, he drank a few more glasses and slowly fell into deep sleep. अब क्या हुआ, उस टाइम पे बहुत ज़्यादा प्यासा था, तो डॉग ने क्या करा, उसको ग्लासेस में भर गया, तो वो बहुत सारे ग्लासेस पी गया और एक गहरी नींद में सो गया। On waking up, he found that he was at the place where he had first met the old man. जब वो उठा तो उसने देखा कि वो ऐसी जगह पर है जहाँ पर वो सबसे पहले उस ओल्ड मैन से मिला था। He rubbed his eyes. It was a, it was a bright sunny morning. Surely I have not slept here all night, thought Rip. तो क्या हुआ, जब वो उठा उसने अपनी आँखें रब करी, उसने देखा कि एक, एक शाइनिंग एक शाइनिंग सनी मॉर्निंग था, मतलब जो सूरज की रोशनी की इतनी ब्राइट थी, इतनी चमक रही थी। तो उसने सोचा कि अब मैं यहाँ पे पूरा दिन नहीं रुकूँगा, पूरी रात यहाँ पे नहीं स्पेंड करूँगा, और उसने वहाँ से जाने का सोचा। He looked around for Wolf but he was nowhere. तो उसने क्या करा, जब उसकी आइज़ खुली उसने सोचा कि अब मैं वहाँ नहीं रुकूँगा, तो उसने आसपास अपने वोल्फ, अपने डॉग को ढूँढने की कोशिश करी, लेकिन उसको वहाँ पे कोई भी दिखाई नहीं दिया। Rip whistled for him. तो रिप ने आवाज़ें निकाली, वॉल्फ वॉल्फ। उसने बहुत बहुत, उसने शाउटेड किया, उसने शाउट किया, उसने चिल्लाकर बोला वॉल्फ वॉल्फ, ताकि उसकी आवाज़ सुनकर वो आ जाए। No dog was to be seen, लेकिन वहाँ पे उसको कोई भी डॉग दिखाई नहीं दिया। Where has this dog gone? अब वो रिप बोलने लगा कि अब ये डॉग कहाँ चला गया। He muttered to himself, वो अपने आप से बड़बड़ाने लग गया कि अपने आप से बात करने लग गया कि अब ये डॉग कहाँ चला गया, मैं इसको इतनी आवाज़ लगा रहा हूँ और कहीं भी उसकी, उसकी आवाज़ नहीं आ रही मुझे। He began to descend the mountains to go back to his village. तो उसने फाइनली सोचा कि अब मैं अपने विलेज चला जाता हूँ। ये सामने आपको पिक्चर में देख रहे हैं कि सब खेल रहे थे नाइन पिन्स। अब आगे क्या हुआ? As he neared the village, he met a number of people, but he did not know any of them. The villagers also stared at him, equally surprised. Who is this man? Said one. तो क्या हुआ, जैसे ही वो अपने, अपने गांव के पास पहुंचा तो बहुत सारे लोगों से वो मिला, लेकिन किसी ने भी उसको पहचाना नहीं। तो सब उसकी तरफ देखने लगे इतने हैरान होकर। तो आपस में एक जना बोलता है कि हु इज़ दिस मैन, कि ये जो मैन है, ये जो आदमी है, ये कौन है। I have never seen, seen him before, said another. Look at his long white beard and his wrinkled face. तो क्या हुआ, उसी टाइम दूसरा इंसान बोलने लग जाता है कि मैंने तो कभी नहीं देखा इसको यहाँ पर, इतनी लंबी दाढ़ी वाला, उसके फेस पे ब्रिंकल निशान टाइप बने हुए हैं, इसको मैंने कभी भी गांव में देखा ही नहीं, ये कौन है। On hearing this, Rip stroked his chin and to his astonishment he found his beard had grown a foot long and it was all, all white. तो ये सब सुनने के बाद जो रिप था वो अपने चिन को ऐसे ऊपर करने लग गया, तो वो हैरान हो गया। तो उसने क्या देखा कि एक बहुत लंबी सी वाइट कलर की गाड़ी उसकी निकली हुई है।
An old woman walked up to him and looked at his face for a moment. Then she exclaimed, It is Rip Van Winkle. तो क्या हुआ? An old man walked up to him. तो क्या हुआ? जो बहुत सारी ओल्ड वुमेन्स की तो वो सब उनकी तरफ जान, उसकी तरफ जाने लगी और उसका फेस देखने लगी। तो उनमें से एक ने बोला, एक ओल्ड वुमेन ने बोला कि ये तो ये कौन है? ये है Rip Van Winkle. Welcome home again old neighbour, where have you been these twenty years twenty long years. तो क्या हुआ, जो ओल्ड वुमेन थी उसने क्या बोला, welcome home again old neighbour, मतलब मेरे पुराने पड़ोसी, तुम्हारा यहाँ पे स्वागत है। और कि तुम where have you been these twenty long years, तुम ये बीस सालों में तुम कहाँ पर थे। तो ये सुनकर वो हैरान हो गया। ठीक है, सामने आप पिक्चर में देख सकते हो कि वो सब ओल्ड वुमेन है, वो उसको देख रही है ज्ञान से, है ना। और जो ये Rip Van Winkle है, इसकी एक लंबी सी गाड़ी निकली हुई है वाइट कलर की, है ना, एक चेहरे पे निशान बन गए हैं। ठीक है, ये आपकी story की कौन सी, किसकी, क्या नाम क्या इसका, Rip Van Winkle. तो आपको इसको अच्छे से रीड करना है, ठीक है, मिला मिला के पढ़ने की कोशिश करनी है। कल मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, अपना ध्यान रखिएगा। तो थैंक यू.